आज देश में बेरोजगारी दर लगातार बढ़ती जा रही है, लेकिन जब केंद्र सरकार से देश की सबसे बड़ी समस्याओं में एक बेरोजगारी पर सवाल किया जाता है तो सरकार चुप्पी साध लेती है और सवाल अनसुना कर देती है। जबकि 2014 से पहले बीजेपी ने सत्ता में आने पर रोजगार देने के बड़े-बड़े वादे किए थे, लेकिन सरकार के वादे जुमला साबित हुए। कांग्रेस के शासनकाल में शुरू किए गए मनरेगा को लेकर PM Modi ने मजाक उड़ाया था और आज PM Modi के उसी भाषण का जिक्र करते हुए सोनिया गांधी ने PM Modi पर तंज कसा है। आखिर पीएम पर क्यों बरसी सोनिया और क्या बोले थे PM Modi, जानने के लिए देखिए ये खास खबर। मोदी राज में देश की जनता इस वक्त दो बड़ी समस्याओं से जूझ रही है। एक है महंगाई तो दूसरी है बेरोजगारी, और ये दोनों ही समस्याएं एक दूसरे से जुड़ी हुई भी हैं। अगर बात बेरोजगारी की करें तो देश में बेरोजगारी दर छह दशमलव पाँच सात फीसदी हो गई है, लेकिन सरकार इस पर काम करने के बजाय सिर्फ पुरानी सरकारों की खामियां गिनाने, उनका मजाक उड़ाने और उनके नाम को मिटाने में व्यस्त है। अब इसी बीच आज कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी ने PM Modi पर तंज कसते हुए लोकसभा में मनरेगा स्कीम का जिक्र किया। उन्होंने PM Modi का नाम लिए बिना ही तंज कसते हुए कहा कि मनरेगा स्कीम का कई लोगों ने कुछ साल पहले मजाक उड़ाया था, लेकिन इसने कोरोना काल में जब लॉकडाउन लगा तो करोड़ों गरीबों को समय पर मदद पहुंचाने का काम किया। इसने सरकार को बचाने में सकारात्मक भूमिका अदा की। इसके साथ ही सोनिया गांधी ने मनरेगा स्कीम के बजट आवंटन में कटौती पर भी सवाल खड़े किए। उन्होंने कहा, मैं केंद्र सरकार से मांग करती हूं कि मनरेगा के लिए बजट का आवंटन किया जाए। काम के पंद्रह दिनों के भीतर मजदूरों के खातों में इसकी पेमेंट पहुंच जानी चाहिए। बता दें कि मनरेगा स्कीम की शुरुआत कांग्रेस नेतृत्व वाली यूपीए सरकार के पहले कार्यकाल के दौरान हुई थी, जिसके तहत लोगों को उनके गांव, उनके क्षेत्रों में ही काम मिल सके, जिससे लोगों को काम की तलाश में बाहर ना जाना पड़े। इस स्कीम के तहत ग्रामीण भारत में रहने वाले गरीब व कमजोर आय वर्ग के परिवारों को सौ दिन का रोजगार प्रदान करना है, ताकि वो अपनी आजीविका चला सकें, जिससे जनता को काफी फायदा भी पहुंचता है। दरअसल सोनिया गांधी ने पीएम के उस बयान पर तंज कसा था जिसमें उन्होंने इस स्कीम की आलोचना भी की थी। पीएम ने कहा था,
क्योंकि मनरेगा आपकी विफलताओं का जीता जागता स्मारक है।
पीएम ने इस स्कीम को कांग्रेस की विफलताओं का जीता जागता स्मारक बताया था, जबकि कोरोना काल में ये लोगों के लिए संजीवनी साबित हुई। जनता को रोजगार देने में असमर्थ सरकार कांग्रेस की मनरेगा स्कीम को उसकी विफलता करार देती है और मजाक उड़ाती है, जबकि मोदी सरकार में न जाने कितने युवा रोजगार की आस में बैठे हैं और सरकार के पास रोजगार तो दूर, उनको देने के लिए जवाब तक नहीं है। db live ki report.